पूर मंत्री जीयस बाली ने राजे सरकार को कटकरे में खड़ा किया है जीयस बाली ने कहा कि सरकार के बिकास के नाम पर करोडों का लोन लेती है लेकिन जमीन पर कोई काम नहीं होता कामड़ा जिला महतपुन रहता है लेकिन यहां की अंदिकी हो रही है आवाज उठाने पर Central University और Fourland जैसे प्रोजेक्ट मिले हैं लेकिन अभी तक सरकार ने इन पर कोई काम नहीं किया है पूर्मंत्री जीयस बाली ने राजी सरकार को कटकरे में खड़ा किया है जीयस बाली ने कहा कि सरकार के विकास के नाम पर करोडों का लोन लेती है लेकिन जमीन पर कोई काम नहीं होता कांगरा जिला महतपून रहता है लेकिन यहां की अंदेकी हो रही है आवाज उठाने पर Central University और Fourland जैसे प्रोजेक्ट मिले हैं लेकिन अभी तक सरकार ने इन पर कोई काम नहीं किया कांगरा के हेतों के खिलाव अगर सरकार जाएगी तो इसे हर्गिस बिर्दाश्ट नहीं किया जाएगा बिरोजगारी और सिमेंट की कीमतों में बिद्धी पर पूर्बंत्री ने कहा कि सरकार बिरोजगारी पर ध्यान देती ये सबसे बड़ा मुद्धा है और इसको पूरी तरह नजर अंदाज किया जाता है बिरोजगारी को पहली प्रियोर्टी देनी चाहिए थी लेकिन खेद की बात है कि सरकार कुछ नहीं करती सिमेंट के दाम हर रोज पढ़ रहे हैं लेकिन सरकार आंखे मूंदे सोई है सरकार को बताना चाहिए कि बिजली किस दाम में बाहरी राजियों को बेची जाती है हिमाचल में बिजली के दाम भी जनता को दिये जाए ताकि जनता को भी सरकार का पता चल सके अगर हिमाचल में सेमेंट की तरह बिजली के दाम भी महंगे हुए तो इस सरकार को भोले शंकर ही बचा सकते हैं एरपोर्ट बिस्तारी करण को लेकर पूछे के सवाल पर जीयस बाली ने कहा कि सरकार को सभी को साथ में लेकर चलना चाहिए पिता एकसांसद और राजने तक क्या चाते हैं लेकिन आगरी डिसीजन सरकार का ही रहता है और उसे आगे आकर बात करनी चाहिए सेंट्रल यूनिवस्टी का शिला नियास परधान मंत्री ने किया लेकिन अभी तक कोई काम नहीं हुआ ऐसा पहली बार हुआ है जब परधान मंत्री से अधार शिला रखवाई गई और आभी तक काम नहीं हुआ हो शिराब की बड़ी हुई कीमतों पर उन्होंने कहा कि इससे गाउं गाउं में शिराब के ठेके खुलेंगे जो अच्छी बात नहीं है मादक पदार्तों की खेप रोजाना पकड़ी जा रही है लेकिन इस पर लगाम नहीं लग रही ये एक चिंता की बात है सरकार को इसके लिए एक अलग टास्क फोर्च बनाने के लिए भी सोचना चाहिए एक अन्य सवाल के जवाब में दिगस नेता ने कहा की राजनीती में कोई किसी को नहीं धमकाता यहां शाइन भाग बाले नहीं धमक रहे तो राजनीता क्या धमकेंगे कई बार अपनी भाशा पर सयम रखने के जरूरत होती है जिसका सभी को ध्यान रखना चाहिए साथ ही उन्होंने कहा की ब्रिक्स को इग्नोर किया जा रहा है जिससे परदेश को काफे हिट पैक होगा में अपने आप आज मिनिस्टर अधिकारी को बला के का कि वहीं इसको रूपो मगर उसके बाप जूद भी बन गया तो आप लोग समय रहते आपको यह सारी चीजे एक्सपेंशन और बाकी चीजों के पर द्यान रखना चाहिए आप यह देखना चाहिए कि जो ग्रीव हो और जो वायदा वो भी ऐसा बन जाए कि यहां इंप्लाइमेंट हो सके लोगों को मुक्रियां मिल सके हैं लोगों का रूरिगार चल सके दोनों चीजें पर लिग होना चाहिए उसको देखना और करना आज की गोवर्मेंट का काम है कि रएकषा करों कांगरा अभी तक क्या मिलाे कॉस्टी के आपश्याइड म qo mhd १ा तक कांगडा जसे जेले को कुछ नहीं मिला ब्रिक्स से बाहर कर दिया और फोर लेंचे टू लेंच करने की बात करने हैं इसके लिए साथ चलना चाहिए कांगडा के लोगों को हम एजुकेट करेंगे समयाने के उपर कि क्या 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 हुआ आपके साथ हमें बाकी जगह क्या करें ना उसका कारेक्रम में एक बार फेबक चला चोटे से बेक का ब्रेक के बाद जारी रहेंगे परदेश की कतिवतियां